हेलो फ्रेंज विलकम बैक तु मैं चैनल कैसे वाफ सब आफ सब आफ सब बहुत आज होंगे तो आज में आप लोगे साथ एक्टिव होमेड रेमेडी जो है वो शेयर करूंगी मैं वोमें दोनों के साथ ही हैरफोल की जो प्रोड़ोंस है वो लगतार बढ़ती ही जा रही है इससे पहले भी मैं आप लोगे लिए होमेड रेमेडी जो है शेयर कर चुके है लेकिन इस बार पोड़ा सा उसका प्रोसेस जो है हम लोग ने चेंज किया है और अभी मेरा हाथ भी आप देख सकते हो लाग है मैं अपने बालों में लगा चुकी है लेकिन मैंने किस तरह से को तयार किया है उस मेहडी को तयार किया है वह अभी प्रोसेस अभी आप लोग के साथ शेयर करेंगे चले देखते हैं कि किस असको बनाना है तो सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेंगे हीना कोई भी मेहडी पाउडर आप ले सकते हैं वैसे यह जब हम डैली करे थे तो वहां पानी में अबाल के अच्छे से इसको तब जाके मैं इसका यूज करूंगी तो यहां पर टू टेबल स्पून भड़के आप कॉफी डाल देजिए कॉफी जो है बालो को बहुत नैच्रिल कलर देता है लेकिन आपको और जादा रेडिस चाहिए बहुत अच्छा कलर तो हम लोग इसमें जो हम लोग एड करते हैं चाय पती वह हम लोग डालेंगे दो चमच भरके जितना आपको महंदी का पाउडर बैटर बनाना है उसी उबाल लीजिए इन दोनों को अभी हम लोग कम से कम दस से दस मिनट तक एक लिस बस उतना दर तक बन ले देंगे तक कि उसका जो पूरा कलर है पानी में आज आए जब तक हम लोग यहां पर बावल में निकाल लेंगे अपना महंदी यहां पर मैं करीवन तिन चार लोग के हिसाफ से निकाल ज़िए हम सब को ही लगाना है घर में तो हम लोग सब के लिए चार लोग के हिसाफ से यहां पर निकाल ज़िए आप अपने हिसाफ से चितनी लोग कभी लगाना उसी हिसाफ से आप अपने अंदाजे से पानी और महं और अभी मेरा पानी वह भी अल्लीट वह हो चुका है इसको कर लेंगे च्रेंज छान लेंगे इसको एक बाउल में और अब इसको हम लोग इसमें एट कर दीए अब तो मैंने बहुत अंदाजे से पानी को डाला था और मेरा ना तो जाधा पानी वेस्ट होने वाला है बाकि सब इसी में लग जाएगा क्योंकि में इंदी का क्वांटिटी वी जो बहुत जादा है तो इसको भी आराम अराम से हम लोग मिला लेंगे मिक्स कर लेंगे धीरे और जैसा आपको पानी लगता जाए आप उसे हसाब से डालते जाए याद रखे बैटर को बहुत ज्यादा थीक एकदम नहीं करना है और ना बहुत ज्यादा पतला करना है आप मेंदी का कलर देख सकते हैं यहां पर कितना अच्छा एकदम रेडिश अभी लग रहे है तो इसमें मुझे ऐसा लगता है भी थोड़ा सा और इसमें वाटर डालेंगे हम लोग लोग दैट सिट इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स बहुत अच्छे से करिए ताकि कोई भी लंस ना रह जाए आपके अगर आपके पास लोहे का बरतन है तो फिर बहुत गुड है बहुत अच्छी बात है सबसे अच्छा अगर आप लोहे के बरतन में जब भी महनी को घोड़ के रात भर रख देते हैं तो वह बहुत जादा अच्छा है आपके बालों के लिए बहुत जादा मैं बता नहीं सकती फिलार मेरे पास नहीं था तो मैं या पर यह वाला बाल य đây ज dispουςण़ा और युदिं। कॉंसे इंग्रेटेंश वह बता है को जोगा है उत्तुकर लग काद कदलो होगे मैंगो मैं चूंडों हो खुड़ करना वैसी और आपको नहीं कुछाए खुड़ है आप लिकर हो जानी के और शुचाते है को को बता श्या है ना की मेहनी कैसे अ पॉने एक हम लोग सुबह सबस्कों अगर आप में लगा भी रहे ठंड के दिनों में तो सुबह ना लगा है अब दुपहर के वक्त लगाई और अभी हम लोग इसमें एट करेंगे अंड़ा जब भी आप हीना इस तरह अपने बालों के लिए बना रहे हों तो उसमें एक को जरूर एट करें उससे आपके बालों जो है बहुत ज़रा सिल्क शाइन और स्मूथ होते हैं और पूरा होल एक यूज़ कर लिए यहां पर और आप हम लोग इसमें यूज़ करेंगे निम्बू निम्बू क्योंकि यह तंड में टेंडर्फिंद्डफ भी बहुत जादा होती है तो देंडर्फ भी बहुठ़ बनाता है जब भी हिना यूज़ कर एट अंडर ऐसमें जरूर यूज़ है वह बनाता है यूज किया कर यह बहुत एफेक्टिव होता है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको लगाने का जो प्रोसेस है वो यह है कि आप अपने बालों पर लगाने के बाद एट लिस्ट दो घंटे के लिए उसको छोड़ दीजिए बहुत जादा सूखनी के बाद भी नहीं कि धोना है बस दो घंटा एंडू है आपके हाइर वष के लिए उसके पाद अपना हैर व्ट कर सकते हैं सैंपू यूजर नहीं करना है और बाल ट्राए होने के बाद आप उसमें अब कराउप है रोयॉल कर लिजिए जो भी आप हैयर ओयल यूस करते आप पू लगा सकते इसके नेक्स दे आप अपने बाल को दोड़ लीजिए सो फाइनल कंसिस्टेंसी जो हमारे बैटर की होगी वो एकदम यह होगी आप देख सकते हैं यह ना ज्यादा पतला है ना ज्यादा थिक है एकदम ऐसा होना ची ताकि आपका जो तो हैर में लगाने के बाद वो गिरे ना तो चली अभी इसको अपलाई करते और आपका कोई भी महंदी हो आप अगर कोफी एट करेंगे चाय पती के पानी में तो कलर बहुत अच्छा बहुत नाच्रल आएगा यहां पर देख सकते हैं महंदी का लाइफ टेस अभी मैंने सबके सरु में लगाया है तो आप इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया एकदम नाच्रल कलर आया है आप इस तरह से अपने बालों में लगाई और आपका हैर फोल बगर जो भी औरने सब रुख जाएगा यहां आपके महिए में की तरह इस दुख शॉफ दशवार के वहां ने कि हमें तरह बालों को सफ्टन करता है शॉफ्टन करता है और बहुट जादा बॉल्यूम लाता है हमँरे हैर में । आज के टाइम पर हम किसना भी अच्छा अच्छा में अच्छा शैंपो यूज कर कि अपिन दावाया खा लेते हैं लेकिन फिर भी यह कुछ दिन के बाद बहुत तरह का लाइफ कर सकते हैं अगर हम चाहे तो रेमेटी को आप लोग अपने लाइफ में अगर अपने लाइफ में चाहिए अगर यूज़ करेंगे जैसा कि महीने में एक बार यूज़ करेंगे तो आप बहुत जादा फर्क देखेंगे इवन मैंने वे इस चीज़ का फर्क देखा है तब ही मैं आप लोग के साथ इस चीज़ को शेयर करेंगे तो ही में वो चीज़ आप लोग के साथ शेयर करती हूं